श्रेणी क्रम और समांतर क्रम में सेल्स के सर्किट का तुलनात्मक अध्ययन करेंगे। इसमें देखिए, पहले एनिमेशन में सीरीज क्रम दिखाया गया है, दूसरे में पैरेलल दिखाया गया है। ये सेल्स श्रेणी क्रम में लगे हैं प्रथम एनिमेशन में, और द्वितीय एनिमेशन में समांतर क्रम में लगे हैं। इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह भी आप देख सकते हैं। बल्ब से प्राप्त ऊष्मा का तुलनात्मक अध्ययन भी कर सकते हैं। देखिए ये आंकड़े हैं इसके। दोनों बल्बों के फिलामेंट का प्रतिरोध 5 ओम दिया गया है, तारों का प्रतिरोध शून्य माना गया है और सेल्स का विभवांतर 9-9 वोल्ट माना गया है। देखिए समांतर क्रम में आप देख रहे हैं इस समय 9-9 वोल्ट के दो सेल्स समांतर क्रम में लगे हुए हैं। ये इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह है। दोनों बल्ब बल्बों से भिन्न भिन्न क्वांटिटी की ऊष्मा मिल रही है। देखिए इसका मतलब है कि दोनों के लिए V और I वैरी करेंगे। देखिए श्रेणी क्रम में चेक करें कि बल्ब को कितना V मिल रहा है, 18 वोल्ट, अर्थात श्रेणी क्रम में V जुड़ जाएगा। 9 volt plus 9 volt is equal to 18 volt, 18 volt. इसी तरह से श्रेणी, ए, समांतर क्रम में देखेंगे, समांतर क्रम में 9 वोल्ट ही मिल रहा है, अर्थात समांतर क्रम में विभवांतर वही रहेगा 9 वोल्ट। श्रेणी क्रम में बल्ब ज्यादा तेज जलेगा, समांतर क्रम में बल्ब कम तेज जलेगा। अब धारा चेक करिए, श्रेणी क्रम में धारा देखें तीन दशमलव छः जीरो एम्पियर, समांतर क्रम में धारा देखें 1.80 एम्पियर, ये देखें 3.60 एम्पियर श्रेणी क्रम में और समांतर क्रम में 1.80। देखें अब दोनों परिपथ का आई और वी एक साथ नाप के देखें। इसमें देखिए समांतर क्रम में आई है 1.80 एम्पियर और वी है 9.00 वोल्ट और फिलामेंट के तारों का प्रतिरोध 5 ओम है। दूसरे परिपथ के लिए देखें, इसमें 18 वोल्ट श्रेणी क्रम में और करंट आएगा 3.60 एम्पियर। अब आपके लिए एक प्रश्न, श्रेणी क्रम संयोजन ज़्यादा सुरक्षित है या समांतर क्रम संयोजन ज़्यादा सुरक्षित है सेल्स की लाइफ के लिए? Thank you.